नमस्कार दोस्तों मैं गौतम सिंग उखल क्लासेस में आप सभी का स्वावत करता हूँ आपके लिए ले कराए हूँ विहारवोर्ड क्लास 10 दोहजार 23 गडित का पेपर दोहजार 29 सेट ए पचास में पचास आएगा जी दोस्तों आप जानते हैं कि 100 कोश्चन में आपको 50 बन होता है दोस्तों यदि आप हमारे सभी सेट को देख लेते हैं यदि आप जितने भी वीडियो आपको हम बनाएंगे आपके लिए 2023 के लिए साइन्स सोशल साइन्स हिंदी संस्क्रीट और इंग्लिस और मैट यदि सब सेट को यदि आप पढ़ लेते हैं तो संपूर रूप से आपका अब्जेक्टिव पोजिशन त्यार हो जाएगा और सब्जेक्टिव भी आप देख सकते हैं दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और अबल आइकन प्रेस कर देता कि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा तो दोस्तों पहला कोस्चन है यदि साइन ठीटा बराबर कोस्टिटा तो तेन ठीटा का मान क्या होता है इस तरह से सवाल होता है लेकिन यहाँ पर आपका क्या है साइन ठीटा बराबर कोस्टिटा तो ठीटा के मान आपको बताना है सिर्फ ठीटा आ यहां है आपका sin theta, आप cos theta को आपके लिख सकते हैं, sin 90-theta, sin 90-theta आप लिख सकते हैं, क्योंकि sin 90-theta क्या होता है, cos theta, अब यहां पर देखिए आपका क्या है, sin और sin रहता है, तो आपका a और b formula होता है, a बराबर b, यहां theta बराबर आपका हो जाएगा, 90-theta, minus theta है, इधर आएगा, तो क्या हो जाएगा, 2 theta है, equal to 90 हो जाएगा, तो theta बराबर क्या हो जाएगा आपका, 2 जाके भाग मुझा जाए नहीं कि 45 हो जाएगा, यहां पर दोस्तों हमारा answer हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 45 degree, तो पहले नमर question का answer होगा आपका d number, second number question देखिए क्या है, second number question है, एक ब्रीद का ब्यास, 14 cm है, तो इसकी परिधी क्या होगी, इसकी परिधी जो है आपको निकालना है दोस्तों, परिधी, तो एक ब्रीद का ब्यास दिया है, परिधी निकालना है, तो हम फरिधी मूला क्या जानते हैं, ब्रीद के परिधी बुराबर, पाई डी, जब डी दिया है, तो पाई डी हम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, तो ब्रीद का ब्यास दिया हो, तो क्या होता है, 22 बटा 7, और ब्यास कितना है आपका 14, तो 7 दूना 14, यानिकि हमारे answer क्य आजाएगा, 24 यानिकि D नमबर answer आजाएगा, तिस्रा नमबर क्वेश्चन देखिए क्या है, तिस्रा नमबर आपका क्वेश्चन है, बिंदुए माइनस 5, 7 और माइनस 1, 3 के बीच की दूरी ग्याद परना है, बीच की दूरी निकलना है, तो बीच की दूरी के फर्मुला होता है, अंदर रूट X1, तो X1 माइनस 5 है, X1 माइनस X2, ये X1 है, ये X2 है, तो माइनस X2 होता है, माइनस पहले से ही होता है, तो पलस 1 के होल स्क्वेर, पलस, पलस होता है, Y1 माइनस Y2, तो 7 माइनस 3 के होल स्क्वेर, अंदर रूट, ये देखिए, पांच मेंस 5 है, पलस सेकत चार हो जाएगा तो 4 चवगा, 16 और यहाँ हो जाएगा आपका साथ में से, 4 यानि के भी हो जाएगा आपका, 4 बचेगा, तो 4 चुगा, 16, 16 अपका हो गया 32 ठीक है, 32 का हम फेक्टर करेंगे, यानिकि C नमर अंसर हो जाएगा हमारा उसके बाद देखिए धिगहात स्वामिकॉरण B X स्क्वाइर A X पॉलसी व्रभर जीरो के मुल सामान है तो मुल सामान है यहां B X स्क्वाइर यहां पर ध्यान दिजिएगा और यहां A X है यानि कि B का मन कितना होगा A और A का मन क्या होगा हमारा B है उसके जगा पर C के जगा C है तो मूल समान होता है तो फर्मूला होता है D बराबर B स्क्वाइर माइनस 4C तो B के जगा A है तो यहां हमारा हो जाएगा A स्क्वाइर माइनस 4BC ठीक है यहां हमारा answer हो जाएगा दोस्तों 4 नमबर का D number A square minus 4 Bc होगा ठीक है आप यह मत समझे कि B square minus 4 Ac आप जो कब होता है जब यहां A रहता है यहां B रहता है तब यह होता ठीक है यह ध्यान में रखेंगे चली यह बात करते है अब पांट नमबर question की कैसे बनेगा 00 आप हमेशा याद रखेंगा अबजेक्टिम में भी पुछता है कि मुल बिंदू क्या होता है तो 00 00 है आप 2-3 है इससे बीज की दूरी निकलना है तो मुल बिंदू से निकलना होता तो फर्मूला होता है काटाने के बाद नीचे क्या हो या तो खाली 2 बचा हो या तो 5 बचा हो एँ दो 5 डो नव बचा हो ठीक है या देखे इसमें आर फेक्टर क्या होता है दू O नीचे दू बच रहे आख नुप्ति लीए हमारा सूट कौन होगाि या आप देख सकते हैं ट्रिक बताय हुए हम कब शांत होता कब पर में और कब पर מח होतह है इसका वीडियो हम पहले कहें बना है आप देख सकते हैं जॉक्त प्ले लिस्ट में ठीक है चलिए अगला क्वेश्टन देखते हैं बिंदू माइनस दू तीन और चार एके मिलाने वाले रेखा खण के मध्य बिंदू के नियामक मध्य बिंदू देखे कैसे निकालते हैं एक्स वन एक्स तू को जोड़ का दू से भाग देते हैं और वाई व by1 ठोक जोड का दू से भाग देते हैं तो देखिए माइनस दू चार आ बटा दू तिन ब एक बटा दू यहां हो जाएगा यह 2 बटा दू यह जाएगा चार बटा बटा दू यानि कि यह हो जाएगा 1 और यह 2 यानि कि एक और दू आ जाएगा, तो साथवा नमबर का एंसर हो जाएगा हमारा ए नमबर, ठीक है, ए नमबर हो जाएगा, आठवा नमबर क्वेश्चन में देखें क्या है, एक लंबिर्टी ए बेलन की तिर्जी आर और उचाहिए चेत, बक्र पिस्थे चेत्र पल क्या होग अब देखिए क्या है सेख साथ डिगरी का मान बताना है आपको सेख साथ डिगरी का मान तो देखिए कौस साथ का अगर आपको याद है तो सेख साथ भी याद है तो कौस साथ डिगरी का मान आपका होता है एक बटा दू तो सेख साथ डिगरी के बान आपको क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, तो हमारा एंसर हो जाएगा C नमबर, सारवंतर D हो सकता है, सारवंतर D क्या हो सकता है, तो आपका धनात्मक भी हो सकता है, रिनात्मक भी हो सकता है, जीरो भी आ सकता है, तीन में से सब भी हो जाएगा, यानि हमारा एंसर क्या हो जाएगा, D नमबर, अब दे यहाँ आपका एंसर हो जाएगा बी नमबर बारे नमर क्वर्चन को इसमें भाज लगज जाएगा इसमें नहीं लगेगा ठीक है तो अब आपका एंसर है तो इसमें नहीं तो चलिए तेरे नमर कोश्चन देखते हैं कौन पौर में संख्या नहीं है इसमें पौर में नहीं है तो यह रूट में रहेगा यह भी रहेगा रूट में एक तीस भी रहेगा यह जो है पौर में संख्या नहीं है क्योंकि रूट पांच हो जाए तो पांच हो जाएगा अब सव सभाल है 10 12 P.20 ऐसमें कौन सांथ है बताना है इसका पांतीन होगा यह सांथ आपका नहीं है 160 यह जो है आपका यह पर देखिए क्या है यह आपका यह 12 Hs, 60 यह देखिए इसमें 3 आ जाएगा तो यहां आपका चौदे नमबर कोश्चन का जो है बी नमबर हो जाएगा सांथ दो समलो पर सार इसका सांथ है दो लागतार सम संख्याओं का महतम समय परतक होता है तो दोस्तों आपको हम बता दे होता है तो यहां पर आपका एंसर हो जाएगा दो होता है चलिए सोले नमबर कोश्चन और बीटा एलसे हम लेंगे तो होगा और ऊपर होगा आलफा फुल पर एक होगए एक बटा एक बटा एक बटा एक तो मैनस एक बटा दू हो गया उसके बाद सवाल देखिये क्या है सतरे नंबर यदि किसी समनांतर सेड़ी का A9 पहुद इतना है तो इसका पदांतर क्या होगा यह आपका A9 पहुद है ठीक है TN बड़ाबर दिया हुआ है A N पॉलस B तो D क्या होगा यह आपको बताना है तो A हो जाएगा इसमें तो मारा अंसर क्या हो जाएगा B नमबर तो दोस्तो अब 18 नमबर क्योश्चन है बिंदू P 6-5 का भूज है भूज यह आपको पुछा जा रहा है आपको तो भूज कहते हैं जो पहले वाला होता है आपकोटी कहते हैं बाद वाला कहते हैं यहाँ पहले 6 है तो 6 एंसर हो जाएगा बिंदू 2 और 3 निस्तित है देखिए इस तरह से आपका जो है होता है ठीक है यह आपका जो है X-2 है और Y-2 होता है तो इसमें आपका पुलस पुलस होता है पहले कोडिनेट बोला जाता है और minus plus होता है तो दूसरा और minus minus 3 प्लस minus 4 नमबर यह आप देख रहा है कि आपका जो है plus plus में है तो किस में है प्रत्थम में है तो answer हो जाएगा A नमबर ठीक है उसके बाद देखे 20 नमबर सावाल x बराबर A y बराबर B तो इतना और इतना को हल A और B के मान करम सक्या होंगे य x बराबर A y बराबर B है तो देखे यहां पर y और y कट जाएगा तो 2 x बराबर हमारा क्या बचेगा इधर 6 यादि कि x बराबर 3 आ जाएगा x का मान 3 आया तो y का मान जो है आपका एक आ जाएगा ठीक है इस तरह से हमारा एंसर हो जाएगा 20 के c नमबर ठीक है अब देखिए मूलों के प्रकृति बताना है एक को इस नमर में मूलों के प्रकृति बताने के लिए आपको d निकलना पड़ता है तो d b बेचक है तो b square minus 4 a c फर्मूला होता है एक को इस नमर d के मान जब माइनस में है तो आपका o आस्तिक होता है तेहां पर आपका एंसर हो जाएगा c नमबर अब देखिए बिंदू 4 minus 1 2 3 के बीज के दूरी निकलना है ठीक है तो बीज के दूरी का सुत्र होता है एक स्वान माइनस एक स्टूति यानि कि 4 minus 2 के whole square प्लस minus 1 minus 3 के whole square त ठीक है तो 22 नमबर के अंसर हो जाएगा 2 root 5 2 root 5 यहां पर आपका अंसर हो जाएगा d नमबर अब सवाल है बिंदू बिंदू इतना को मिलाने माली रेखा खण के मध्य बिंदू इतना दूरी से है देखे यह दू को बिंदू है और यहां मध्य बिंदू है मध्य बिंदू और जो है आपको 0 दू यहां से दूरी निकलना है यह दूरी निकलना है तो मध्य बिंदू इससे निकलना है तो मध पांच यहां पे हमारा एंसर हो जाएगा सी नंबर कि अब तिर्भूज के क्या होंगे तिर्भूज के क्या निकलने के क्या फर्मूला होता है एक सोन पुलस टू पुलस थिरी बटा तीन और वाई वन पुलस वाई टू पुलस वाई थिरी बटा तीन यह आपका होता है फर्म से भाग देते हैं, चावविश नमबर कुस्चन है, ठीक है, तो आपका एंसर आजाएगा दू तीन, यहाँ पे एंसर आजाएगा आपका बी नमबर, उसके बाद देखे बीदवे इतना संदर एक हैं तो क्या होगा, संदर एक हो, एक दू है, जीरो जीरो है, तो संदर एक व पोड़ी के तिर्भूजों के उनकी संगत भूजाओं का अनपात सदेव समान होता है यदि कोथन क्या हो 26 नमबर कोश्चन है ठीक है सदेव क्या होने चाहिए थेल स्पर में का ये नियम कर रहा है ठीक है तो थेल स्पर में पर हम ठीक लगा देंगे सता अब देखिए 27 नमब या 30 डिग्री 27 नमबर को 90 डिग्री हमारा एंसर हो जाएगा सी नमबर को नेस्ट क्वेश्चन है तिर्भूज ABC और तिर्भूज DEF जो है तो DEF का छेत्रफल आपको जो है निकालना है ये मान आपको दिया हुआ है ठीक है यहां पर हमारा जो है DEF का छेत्रफल जो हो जाए जाएगा उसके बाद है बिरित के अंदर एक दिये हुए दिये हुए बिद्दू से बिरित को कितनी अस्पार्श रखाएं खिची जा सकती है तो दोस्तों आपको हम बता दें यह 29 नमबर कोश्चन है जीरो ठीक है एंसर हो जाएगा आपका उसके बाद 30 नमर कोश्चन है यदि तिर्भूज ABCDEF समरांतर हो तो समरूप तिर्भूज हो तो क्या होगा इसमें आपको बताना है तिस नमबर कोश्चन है तो आपका हो जाएगा कोंड B बड़ाबर कोंड D यहाँ पे आपका उसर हो जाएगा D नमबर क्वेश्चन नमर 31 देखे क्या करें समर्दिबाहू समकोर तिर्भूज ABC कोंड C समकोर हो तो A B S कर बड़ाबर क्या होगा A B S कर बड़ाबर 2 A C S कर जाएगा हमारा एंसर हो जाएगा A नमबर किसी बाह बिंदू P से ब्रीद जिसका क्यांदर O है खिची गई दो अस्वास रखाएं P A और P B के बिज के कुण 80 दिग्री है तो इतना कमान क्या होगा 32 नमर क्वेश्चन है आपका एंसर हो जाएगा 50 दिग्री तिर्भूज ABC के भूजाओं में AB और AC दो बिंदू D और इसी के समनांतर है तो आपको A ही बुराबर इतना है तो AC के मन क्या होगा यह आपको बताना है मतलब कि आपका जो है यह एक तिर्भूज है A B और C D इसके समनांतर है ठीक है D और E जिसमें से A E आपको दिया हुआ है A E दिया है ठीक है A E 1626 और A D अनुपाद D B है ठीक है तो AC के मन जो है आपको निकलना है तो किस नमबर क्वेश्चन है तो इसमें आपका 8.8 एंसर हो जाएगा यह नमबर अब 17 समनांतर सेड़ी 8 10 बारत दिया है दस्वापद निकलना है तो TN बराब फर्मूला क्या होता है A पलस N माइनस 1 इंटू D ठीक है तो A का मन 8 है पलस N का मन दस्वापद है अब माइनस A का D का मन घटा यह 10 में से 8 गया तो 2 ठीक है तो यहाँ हो जाएगा आपका यह 9 न नमबर 26 हो जाएगा उसके बाद है एक सब्सक्राइब टू के एक पलस चार तो एक मुल दू है तो के कमान आपको बताना है एक मुल जो है दू है तो के कमान बता यह 35 नमर क्वेश्चन है दोस्तों माइनस दू आएगा हमारा एंसर हो जाएगा बी नमबर यह को इस अठार तो आठवा पता जाएगा ठीक है तो इसके बाद सवाल है समीकरण 2x² प्लस 5x मैनस बारे का मुल कौन होगा आपको जो है इसका हॉल करना है जब इसको हम हॉल करेंगे 37 नमबर क्वेश्चन को तो एंसर आएगा माइनस 4 एक सेश्श कर माइनस 2x² प्लस 5 तो आलपा प्लस बीटा कमौन किया होगा तो मुलो का यकंग निकलना है तो मैनस B य तो मैनस 2 मैनस पोईलर ही से होता तो मैनस मैनस प्लस 9 कि दूआ ठीक से क्या हो जाएगा एंसर आपका B नमबर दू आश्श्चन सेवाल है साइन नब्य माइनस ए तो साइन नब्य माइनस ए फर्मूला होता है को से तो यहां पर आपका जो है यह नंबर एंसर हो जाएगा से के बराबर क्या होगा से के बराबर वन भाई को से होगा क्योंकि को से के बराबर एक होता है यहां पर यह नंबर एंसर हो जाएगा अब देखिए यहां है कोशेक 44 सेक 46 ठीक है एक तालिस नमर कोश्चन जो है देखना है आपको देखिए उपर कोशेक हो और नीचे सेक हो दोनों पर जोड़ने पर जो है 90 होता हो तो उसका मान एक होता है तेहां हमारा एंसर हो जाएगा बी नमबर तो कोश साथ के मान होता है एक बटा दू एक बटा चार दू गूड़े एक बटा चार कटाएंगे तो दू आ जाएगा नीचे ठीक है तो 42 नमबर को आपको एंसर हो जाएगा डी नमबर एक बटा दू अब है साइन स्क्वर 20 आ साइन स्क्वर 70 के मान क्या होगा दोस्तों आपको हम बता दे साइन साइन इस तरह से हो आई जोडने तो 90 होता हो तो उसका मान जो है आपका एक होता है तो यहाँ पे एंसर हो जाएगा एक 10 ठीटा इंटू कोड ठीटा के मान आपका एक होता है तो यहाँ पे आपका एंसर हो जाएगा एक नमबर ठीक है अगलास क्वेश्चन देखिए क्या है नेश्ट क्वेश्चन है किसी तिर्भूज ABC में जहां कूण B समकूड है यदि यह भी 12 सेंटिमेटर BC इतना है तो AC के मन क्या होगा ठीक है आपको बताना है तो यह पी को मन हो जाएगा आप 12 के स्क्वार होगा 145 के स्क्वार आपका हो गया 25 ठीक है जोड़ेंगे तो 169 त साइन अ कॉस इधर आजाएगा कॉस अ बराबर हो जाएगा आठ उधर और पांच नीचे आजाएगा और साइन बटा कॉस टेन होता है तो टेन अ बराबर आठ बटा पांच तो कोट अ बराबर पांच बटा आठ हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आपका एंसल हो जाएगा 43 नमबर के D नमबर Q47 देखिए Q60 के मन बताना है तो Q60 के मन आप बताये क्या होता है Q60 के मन आपका जो होता है ROOT3 Q60 का मन आपका हो जाएगा 1 by ROOT3 यहाँ पर आपका एंसर हो गया B नमबर जब सुर्य का उन्हें Q60 डिगरी हो तो Q50 के मन आपका जो हो जाएगा Q60 के मन आपका एंसर हो जाएगा दोस्तो 2 रूट 3 यहाँ पर आपका C नमबर एंसर हो जाएगा अब आपका सवाल है यदि एक और दिवरीत का परिमाप इतना है तो इसकी तिर्जिय क्या होगा ठीक है दोस्तो आपका हम बतादे 7 cm आपका एंसर हो जाएगा क्योंकि 36 से 36 आपका कटेगा और्ध बिरीत का परिमाप है क्या फर्मुला होता है और्ध बिरीत का परिमाप बरबल πाई आर पलस टूगार आर कमन लेंगे तो आपका क्या होगा पाई आर पलस टूगार होता है पाई आर पलस टूगार इस तरह से आपका हो जाएगा यहां आपका इधर और्ध परिमाप 36 से तो 36 रहेगा ठीक है पाई के मान रखेंगे 22 बटा साथ आप पलस दूट तो सादूने चाउदे आर बाइस चाउदिस बटा साथ 36 से चाउदिस पड़े रहें के आर के मन साथ आ जाएगा ठीक है अब एक क्वेस्टन एक बिरीद के चेतर फल आपका है 154 देखिए बिरीद के चेतर फल 154 इधर आपका होता है पाई आर एसक्वाइर तो साथ से गूड़ा हो जाएगा 154 देखिए बाईस इसको हम कटाएंगे तो कितना बार में कट जाएगा आपका यह एक आर आपको समय रहा है तो वीडियो को लाइक कर दिजी और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर देता कि अगले वीडियो के निटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा थांकियू दस्तों राधे राधे दस्तों